AKASWANI BHOPAL से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि भारत ने पिछले दस वर्ष में राष्ट्रीय हित में ऐसे अनेक कार्य किए हैं जिनकी लोग दशकों से प्रतीक्षा कर रहे थे। आज संसद में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हुए उन्होंने अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण का उल्लेख करते हुए कहा कि लोगों को इसकी सदियों से आशा थी और यह सपना अब पूरा हो गया है। राष्ट्रपति मुर्मू ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाने, तीन तलाक पर प्रतिबंध लगाने और पिछले दस वर्ष में सरकार की ओर से किए गए अन्य कार्यों का भी उल्लेख किया। उन्होंने कहा कि पिछला वर्ष देश के लिए उपलब्धियों भरा रहा और भारत तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था बना और चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला देश बना। राष्ट्रपति ने कहा कि विश्व ने पिछले कुछ वर्ष में दो बड़े संघर्ष और कोविड महामारी की स्थिति को देखा है और इस तरह के वैश्विक संकटों के बावजूद सरकार ने मुद्रास्फीति को नियंत्रण में रखा। राष्ट्रपति ने कहा कि सरकार का मानना है कि विकसित भारत की विशाल संरचना चार मजबूत स्तंभों युवा शक्ति, नारी शक्ति, किसान, गरीब पर आधारित होगी। राष्ट्रपति के अभिभाषण के साथ ही वर्तमान लोकसभा के अंतिम सत्र की आज शुरुआत हो गई। साथ ही लोकसभा और राज्यसभा ने चौदह सांसदों का निलंबन रद्द कर दिया है। इन सांसदों को पिछले महीने शीतकालीन सत्र के दौरान सत्र बाधित करने के आरोप में निलंबित कर दिया गया था। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में आज भोपाल में कैबिनेट की बैठक आयोजित की गई। इसमें पार्वती कालीसिंध चंबल लिंक परियोजना के लिए हुए समझौते को स्वीकृति दी गई। बैठक के बाद नगरीय विकास एवं आवास मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने बताया कि इससे मध्यप्रदेश और राजस्थान को लाभ मिलेगा। लगभग बहत्तर हजार करोड़ रुपयों की इस परियोजना में राज्यांश मात्र दस प्रतिशत है, जबकि नब्बे प्रतिशत राशि केंद्र शासन द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। परियोजना से प्रदेश के बारह जिले लाभान्वित होंगे। कैबिनेट ने राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा में भाग लेने वाले स्टार्टअप को राष्ट्रीय स्पर्धा के लिए पचास हजार व अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा में भाग लेने पर डेढ़ लाख रुपयों की राशि प्रतिपूर्ति देने को मंजूरी दी गई। साथ ही रीवा में सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के विस्तार के लिए लगभग एक करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मंत्रिपरिषद की बैठक से पहले अपने संबोधन में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI को पार्वती काली सिंध चंबल लिंक परियोजना के लिए धन्यवाद दिया तथा मध्यप्रदेश को दस हजार चार सौ पांच करोड़ रुपए की सड़क परियोजनाओं की सौगात देने के लिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का आभार जताया।
राज्य स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रम मुरैना में कल आयोजित किया जा रहा है। इसमें एक दिन में सात लाख युवाओं को स्वरोजगार देने का कार्य मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव करेंगे। इस अवसर पर पांच हजार एक सौ इक्यावन करोड़ से अधिक का ऋण वितरित किया जाएगा। मुरैना में मुख्यमंत्री कृषि उपज मंडी परिसर तक रोड शो करेंगे। साथ ही उज्ज्वला गैस की राशि का हस्तांतरण करेंगे। श्री यादव कृषि मेले में भी शामिल होंगे। मुख्यमंत्री चंबल संभाग आयुक्त कार्यालय में संभागीय विकास व कानून की समीक्षा करेंगे। इसके लिए जिला प्रशासन ने तैयारियां पूर्ण कर दी हैं। एमएसएमई सचिव एवं उद्योग आयुक्त पी नरहरि ने बताया कि राज्य स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रम के साथ ही सभी जिलों में जिला स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रम भी होगा, जिसमें युवाओं को स्वरोजगार के लिए ऋण स्वीकृति पत्र दिए जाएंगे। मुरैना में होने वाले कार्यक्रम से मुख्यमंत्री अनूपपुर, बड़वानी, दमोह एवं छतरपुर के हितग्राहियों से संवाद भी करेंगे। उन्होंने बताया कि कार्यक्रम का क्षेत्रीय चैनल्स के अलावा सोशल और डिजिटल मीडिया पर भी सीधा प्रसारण होगा। शहडोल जिले में लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशासनिक तैयारियां चल रही हैं। छह जनवरी को मतदाता सूची प्रारूप प्रकाशन के बाद छह जनवरी से बाईस जनवरी तक मतदाताओं के नाम जोड़ने, हटाने और संशोधन का अभियान चलाया गया। इस दौरान प्रत्येक मतदान केंद्र में मतदाताओं के नाम जोड़ने के लिए फॉर्म भरे गए। साथ ही प्रत्येक ग्राम पंचायत में शिविरों का आयोजन किया गया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शिवपुरी जिले में पोलो ग्राउंड पर एक फरवरी से तीन फरवरी तक जिला स्तरीय ओपन राज्यसभा सांसद खेल महोत्सव का आयोजन होगा। खंडवा में जिला पंचायत वार्ड क्रमांक दो सदस्य के लिए संपन्न चुनाव में भाजपा समर्थित प्रत्याशी हापला निवासी पिंकी सुदेश वानखेड़े ने निर्दलीय प्रत्याशी सुनीता बजरंग भौरे जसवाड़ी को एक हजार नौ सौ नब्बे मतों से पराजित किया। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।